Hey guys and welcome back, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर kelvin में। तो आप लोगों के बहुत सारे प्यार भरे सपोर्ट के बाद हम फिर लेकर आ गए हैं एक नया वन शॉट। बहुत डिमांडिंग चल रही है हमारी वन शॉट सीरीज और आप लोगों का खूब सपोर्ट मिल रहा है, तो प्लीज ऐसे ही सपोर्ट अपना हमें दिखाते रहिए, हमारे साथ जुड़े रहिए, बने रहिए। हमारी वीडियोस को, वन शॉट्स को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, because sharing is caring. तो आज विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम शुरू करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर सेवन का वन शॉट। बच्चों की बहुत ज्यादा डिमांड आ रही थी कि सर जल्दी से शॉर्ट में समझा दो, लॉन्ग में समझ में बहुत देर से आएगा और टाइम भी लग जाएगा। तो चलिए without wasting any time let's jump to our today's topic, chapter number seven, जिसका नाम है business sources of business finance. तो business finance के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले अगर मैं बात करूं, यहां पर जो चैप्टर का नाम है उसमें लिखा हुआ है फाइनेंस। तो क्या what is finance, finance का मतलब क्या होता है, फाइनेंस का मतलब जानना है। बिजनेस बिजनेस तो सबने खेल लिया, बिजनेस के बारे में सभी को पता चल गया कि बिजनेस क्या होता है, but what is finance, finance क्या होता है, फाइनेंस के बारे में आज जानेंगे। देखिए भाई, किसी भी बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए जो पैसा चाहिए वो होता है फाइनेंस। बिजनेस स्टार्ट हो गया, बिजनेस को रन करने के लिए, मैनेज करने के लिए चाहिए फाइनेंस। तो finance is the blood of business. Finance जो है, जो पैसा है वो ब्लड की तरह है। Finance is required to the business as the blood is required to our body. जैसे ब्लड हमारी बॉडी को रन करता है, बॉडी को चलाने के लिए ब्लड चाहिए, वैसे ही बिजनेस को चलाने के लिए उसका फाइनेंस चाहिए। business finance का मतलब वो पैसा जो जरूरी है बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए, बिजनेस को रन करने के लिए, बिजनेस को मैनेज करने के लिए। ये होता है business finance. इतनी छोटी सी चीज है। अब इस चैप्टर का नाम क्या है, sources of business finance. के बिजनेस का जो फाइनेंस है, जो पैसा है बिजनेस के लिए, वो आएगा कहां से, उनकी सोर्सेस क्या होंगी, वो होता है यहां पर आपको पढ़ना है, वो सोर्सेस के बारे में आपको यहां पर पढ़ना है। तो business finance की definition, business finance refers to money required for carrying out business activities. Business को चलाने के लिए जो भी पैसा चाहिए उसको बोला गया business finance. Business एक्टिविटीज को चलाने के लिए जो भी पैसा चाहिए उसको बोला गया business finance. ठीक है। अच्छा जी, आपने अकाउंटेंसी में भी यही बात पढ़ी है। जनरल एंट्रीज पे आ जाइए। जनरल एंट्रीज पे क्या कहता है, mister X started business with cash. तो वो जो कैपिटल है, जो पैसा है, बिजनेस स्टार्ट करने से पहले सबसे पहली रिक्वायरमेंट होती है पैसे की। ठीक है। Need for business finance, business finance जरूरी क्यों है, ये तो एक छोटा बच्चा भी बता सकता है कि भाई बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए फाइनेंस चाहिए, बिजनेस को चलाने के लिए हमें फाइनेंस की जरूरत है, पैसे की जरूरत है। बड़ी बड़ी चीजों में इन्वेस्ट करना है, मशीन्स लानी है, फिक्स्ड एसेट में इन्वेस्ट करना है तो भी हमें फाइनेंस की जरूरत है। रोज पेटी एक्सपेंसेस करने हैं उसके लिए भी फाइनेंस की जरूरत है। स्टॉक रखना है उसके लिए भी फाइनेंस की जरूरत है। एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच खोलनी है उसके लिए भी फाइनेंस की जरूरत है। तो हर चीज के लिए फाइनेंस की जरूरत है। बिजनेस को स्टार्ट करने से लेकर के बिजनेस को मैनेज करने तक हमें सब कुछ में फाइनेंस की जरूरत है। पीछे भी यही सब चीजें लिखी हुई हैं, start and establish business, day to day activities, modernise and expansion और परचेज ऑफ एसेट्स। तो ये तो बच्चा भी बता सकता है, छोटा बच्चा भी बता सकता है, ठीक है। तो ये वाली बात हो गई नीड फॉर business finance. अब दूसरी slide, the financial needs of a business can be classified into two broad categories. जो हमारी बिजनेस की नीड्स हैं वो दो कैटेगरीज में बांट दी गई। सबसे पहली होती है फिक्स्ड और दूसरी होती है वर्किंग, ठीक है जी। फिक्स्ड कैपिटल रिक्वायरमेंट और वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट। बहुत अच्छे से Accounts वाले सर ने आपको बताया है फिक्स्ड कैपिटल कौन सी होती है और वर्किंग कैपिटल कौन सी होती है। फिक्स्ड कैपिटल वो कैपिटल, वो पैसा जो कि आपने फिक्स्ड एसेट्स में इन्वेस्ट कर रखा है। तो कैपिटल आप लोगे, 10 लाख रुपए से बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो तो 10 के 10 लाख रुपए एक जगह पर ही नहीं लगा देते हैं। मशीन के अलावा भी बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जो हमें कैश अपने हाथ में रखना होता है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि मैं मशीन्स ला के रख दूंगा, अब भैया लेबर को भी तो पैसा देना है, तो कुछ 2-4 लाख रुपए आपको अपने हाथ में रखने होंगे जिससे आपका day to day activities complete हो सके। चाय मंगानी है, समोसे मंगाने हैं, लेबर को पैसे देने हैं, ट्रांसपोर्ट वाला माल छोड़ के जा रहा है उसको पैसे देने हैं, <clears throat> छोटी छोटी चीजों के लिए पैसे देने हैं। तो इसके लिए आपको वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट होती है। वो कैपिटल जो कि रिक्वायर्ड है, वो पैसा जो कि रिक्वायर्ड है आपके रोजमर्रा के कामों में, उसको बोलते हैं वर्किंग कैपिटल। तो सारा पैसा हमें फिक्स कैपिटल में नहीं डालना है, हमें अपने पैसे को दो जगह बांटना है। एक बड़ा पार्ट फिक्स कैपिटल में डाल देंगे, एक छोटा पार्ट वर्किंग कैपिटल के लिए अपने रख लेंगे, ठीक है जी। तो ये हो गई फिक्स कैपिटल और वर्किंग कैपिटल। पेटी एक्सपेंसेस वगैरह हो गए, स्टॉक हो गया, बिल्स रिसीवेबल और बिल पेएबल के लिए जो पैसा है वो सब यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है जी। तो दो ब्रॉड कैटेगरीज में बांट दिया। अब पढ़ेंगे क्या, अब पढ़ेंगे सोर्सेज ऑफ फंड्स कौन कौन सी होती हैं, कितने भागों में बांटी गई हैं सोर्सेज। सोर्सेज मेनली जो है वो एक ही पढ़नी है आपको, मैं इतना क्लियर कर देता हूं। ये जो है सेकंड वाली, अरे यार ये पेन कैसा आ रहा है आज, पेन बढ़िया सा चाहिए हमें। ये वाली जो है ना ओनरशिप बेसिस, ये वाली आपको पढ़नी है, लेकिन मैं आपको तीनों पढ़ाऊंगा क्योंकि आपकी बुक में तीनों भी हो सकती हैं।
इसके अंदर कुछ बहुत ज्यादा नहीं है। चैप्टर देखने में बड़ा है क्योंकि चैप्टर की एडवांटेजेस, किसी भी सोर्स की एडवांटेज, लिमिटेशन, फीचर, ये सब चीजें हैं। लेकिन आपको क्या करना है, आपको कंसेप्ट्स बिल्ड करने हैं, आपको कंसेप्ट को पकड़ना है। अगर आपने कंसेप्ट को पकड़ लिया तो आप आंसर आराम से लिख सकते हैं इसका। ठीक है जी। <clears throat> तो क्लासिफिकेशन जो है सोर्सेस का तीन बेसिस पे है, पीरियड बेसिस, ओनरशिप बेसिस और सोर्स जनरेशन बेसिस। तीन बेसिस पे है। कौन कौन सा? पीरियड, ओनर और generation. Period basis, ownership basis और जनरेशन बेसिस। पीरियड बेसिस क्या कहता है? पीरियड बेसिस पे, पीरियड बेसिस कहता है कि हमें फंड्स जो चाहिए होते हैं वो तीन तरह की पीरियड के लिए चाहिए होता है, एक लॉन्ग टर्म के लिए, एक मीडियम टर्म के लिए और एक शॉर्ट टर्म के लिए। हमें जो पैसा है वो तीन टर्म्स के लिए चाहिए होता है। अब ऐसा नहीं है कि हर बिजनेस को तीनों टर्म में ही चाहिए या हर बिजनेस को एक के ही लिए चाहिए, depends on the business to business, किस तरह का बिजनेस है। लॉन्ग टर्म सोर्सेज की रिक्वायरमेंट कब होती है? जब हमें पैसा चाहिए होता है पांच साल, समझ लो यहां पर पांच साल पकड़ के चल लो, पांच साल से ऊपर जब हमें पैसा चाहिए होता है तो उसको बोलते हैं long term source. Medium term source कौन सी होती है? जब एक साल से तो ऊपर होगा, यानी कि जब हमें पैसा चाहिए एक साल से ज्यादा के लिए बट पांच साल से कम के लिए, तो इसको मीडियम सोर्स बोल दिया, ये मीडियम है। शॉर्ट टर्म सोर्स, जब हमें एक साल से कम के लिए पैसा चाहिए होगा तो उसको बोलेंगे शॉर्ट टर्म सोर्स। इतना आसान है। लॉन्ग टर्म सोर्स, जब पैसा हमें चाहिए होगा पांच साल से ज्यादा के लिए, लंबा समय चल रहा है, हमारे बच्चे बच्चे बड़े हो जाएंगे तब तक के लिए पैसा चाहिए, बहुत लंबे समय के लिए पैसा चाहिए, कोई बड़ा प्रोजेक्ट चलता है तो उसके लिए लंबे समय तक के लिए पैसा चाहिए। मीडियम टर्म में, मीडियम टर्म में क्या होता है, जब हमारा जो टाइम पीरियड है वो एक साल से तो ज्यादा हो बट पांच साल से कम हो तो वो हो गया मीडियम। और जो शॉर्ट टर्म सोर्स है उसके अंदर जब हमें पैसा चाहिए होता है मात्र और मात्र एक साल से कम के लिए, तो उसको बोला गया शॉर्ट टर्म सोर्स। ठीक है जी। अब ये long term, medium term, short term में क्या-क्या चीजें आती हैं वो हम जाकर के पढ़ेंगे बोरोड फंड और ओनर्स फंड के अंदर, जो ओनरशिप बेसिस पे पढ़ने वाले हैं। अब आते हैं ओनरशिप बेसिस पे। देखिए जी, ओनरशिप बेसिस पे हम आपको दो चीजें बता रहे हैं ओनरशिप बेसिस में, और ये सबसे इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन यहीं से बनने वाला है क्योंकि आपके कोर्स का सबसे मेन पार्ट यही है। ओनरशिप बेसिस पे जो सोर्सेज हैं वो दो हैं, कौन-कौन सी? एक तो होती है ओनर्स फंड और दूसरी होती है बोरोड फंड। ओनर्स फंड और बोरोड फंड। ओनर्स फंड क्या है और बोरोड फंड क्या है, चलो आंखें बंद कर लो, ओनर्स फंड और बोरोड फंड एक मिनट में समझ आएगा, एक मिनट भी नहीं लगेगा।
तुम्हारी खुद की दुकान है, जब तुम अपना खुद का पैसा उसके अंदर लगाओगे तो तुम ओनर हो ना अपनी दुकान के, तो वो होता है ओनर्स फंड। जब मालिक ने अपना खुद का पैसा लगाया वो होता है ओनर्स फंड। बोरोड फंड, जब मेरे पास पैसा नहीं था, मैंने अपने पड़ोसी से, अपने रिश्तेदार से, अपने दोस्त से, बैंक से लेकर के पैसा लगाया अपने बिजनेस को चलाने के लिए, तो वो हो गया borrowed fund. It's that simple, इतना आसान है। जब पैसा खुद का हो तो ओनर्स फंड, जब पैसा दूसरों से लेकर के बिजनेस कर रहे हैं उसको बोलते हैं बोरोड फंड। इतना सिंपल है ओनर्स फंड और बोरोड फंड। देखिए भाई, बस इसमें इतना सा डिफरेंस हो गया। अब उसके अंदर क्या-क्या सोर्सेज होती हैं, ओनर्स फंड और बोरोड फंड में क्या-क्या आएगा वो हमें पढ़ना है। फिलहाल ओनर्स फंड और बोरोड फंड बस इतना ही है। जब आपने, जब आप मालिक हो, मालिक ने अपना पैसा खुद लगा दिया अपने ही बिजनेस में, तो उसको बोला ओनर्स फंड। जब पैसा जो है आपने किसी से उधार लेकर लगाया या बाहर किसी से पैसा ले लिया बाहर के आदमी से, उसको बोल दिया बोरोड फंड। इतना सिंपल है। The funds provided by the owner of the business enterprise known as owners fund. देखो यहाँ पे भी यही वाली बात लिखी हुई है। अगर आप सोल प्रोपराइटर हो, अपना पैसा लगाओगे, पार्टनरशिप में काम कर रहे हो तो पार्टनर्स ने अपना पैसा लगा दिया, जॉइंट स्टॉक कंपनी है तो शेयर होल्डर्स वहां के मालिक हैं, शेयर होल्डर्स ने जब अपना पैसा लगा दिया तो ओनर्स फंड हो गया। That's it. Owners fund जो होता है वो कैसा होता है? परमानेंट सोर्स होता है, परमानेंट सोर्स, वो लगा रहेगा अपने बिजनेस में, देना वाना वापस किसी को नहीं है, मेरी दुकान है लगा रहेगा, मैं, मुझे नहीं चाहिए पैसा, ठीक है। दूसरी बात, ओनर फंड जो होता है वो राइट ऑफ कंट्रोल देता है, आपको मालिक बना देता है। आप सोचो, आपने अगर किसी कंपनी के शेयर खरीद लिए तो आप उस कंपनी के मालिक हो जाते हो, आप उस कंपनी के ओनर हो जाते हो, ठीक है जी, आप उस कंपनी के ओनर हो जाओगे, ठीक। अब बात करें अगर बोरोड फंड की, बोरोड फंड क्या था हमने बताया था, खुद का पैसा ना लगा करके किसी बाहर वाले से पैसा लेकर के आपने अपने बिजनेस को चलाया, रन किया, मैनेज किया। The funds raised through loans और बोरोइंग, यानी कि उधार, बोरो किया किसी से, उधार लिया, are known as borrowed funds. खत्म कहानी। These sources provide funds for specified period. अब याद रखिएगा, आप जिससे भी पैसा ले रहे हैं सबसे पहले दिन ये पूछता है भैया वापस कब करोगे, ये बता के जाओ, वापस करोगे तभी तुम्हें मिलेगा, समय बता के जाओ तभी तुम्हें मिलेगा। दूसरी बात, borrowers are under legal obligation to pay interest at a fixed rate. अगर आपने किसी से पैसा लिया है तो आप बाउंड हो जाएंगे, लायबल हो जाएंगे, जिससे भी पैसा लिया है उसको इंटरेस्ट देने के, प्रिंसिपल तो देंगे ही देंगे। आप 10 लाख रुपए लीजिए किसी से, आप 10 लाख रुपए तो वापस करेंगे ही करेंगे, उसके ऊपर एक सर्टेन अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट भी आप उसको देंगे। Next is borrowed funds are generally provided on the security on some फिक्स्ड एसेट्स, यानी कि कभी हमने बचपन में नाम सुना होगा गिरवी रखना, अपना सामान कहीं पर गिरवी रख देते हैं हम। तो आपको बोरोड फंड तभी मिलता है जब एक तो आपकी हैसियत होनी चाहिए, भाई मुझे 10 लाख रुपए चाहिए तो 10 लाख रुपए का आदमी मैं होना चाहिए कि मेरे पास कोई 10 लाख रुपए से ज्यादा की चीज हो जो मैं बैंक को या किसी भी रिश्तेदार को दे करके उससे 10 लाख रुपए ले लूं। क्योंकि अगर मैं डिफॉल्ट हो गया, बाय डिफॉल्टर बन गया, मैं, मैं पैसा नहीं लौटा पाया तो उस पैसे को वापस नहीं करूंगा अगर, तो मेरी जो चीज वहां रखी है उतनी कीमत की, वो जिसने मुझे पैसा दिया है वो मेरी चीज लेकर के उसको बेचे, यूज करे, वो फिर उसकी हो जाती है। ठीक है जी, तो ये होता है भैया बोरोड फंड। अब यहां पर सोर्सेज ऑफ जनरेशन बेसिस आता है, एक होता है इंटरनल सोर्स और एक होता है एक्सटर्नल सोर्स। देखो बड़ी प्यारी बात है, इंटरनल और एक्सटर्नल Commerce में जहां पर भी आए, एक ऐसे करके वॉल बनाना, यूं करके एक डब्बा बनाना, ये पता है क्या है, ये डब्बा जो है ये आपकी ऑर्गेनाइजेशन है, ये आपकी फर्म है, कंपनी है, दुकान है, जो भी समझ लो इसको। जो भी काम इस बाउंड्री के अंदर करोगे विद इन द ऑर्गेनाइजेशन वो इंटरनल हो जाएगा। जो भी काम इस बाउंड्री से बाहर करोगे वो क्या हो जाएगा, एक्सटर्नल हो जाएगा। मैं पूरी Commerce का तुम्हें मैंने तोड़ बता दिया, इंटरनल और एक्सटर्नल का मतलब क्या होता है। इंटरनल का मतलब होता है with in the organisation, internal का मतलब क्या होता है, with in the organisation, with in the organisation. External का मतलब क्या होता है, आउटसाइड द ऑर्गेनाइजेशन, जब आप काम अपनी ऑर्गेनाइजेशन के बाहर से करें। खत्म कहानी। तो यानी कि इंटरनल सोर्सेस कौन सी होती होंगी, अब आपने दिमाग चला लिया होगा, दिमाग में आ भी गया होगा। इंटरनल सोर्सेज वो होती हैं जब हम अपनी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर का पैसा ही अपनी ऑर्गेनाइजेशन में लगाते हैं। तो जरा दिमाग को थोड़ा घुमाओ, ऐसा नहीं लग रहा ये ओनर्स फंड ही लग रही है इसके अंदर। बिल्कुल सही सोचा आपने, जो ऑर्गेनाइजेशन इंटरनल सोर्सेज होती हैं उसके अंदर हम शेयर होल्डर्स का पैसा, ओनर्स का पैसा, रिटेन्ड अर्निंग, वो सब डालते रहते हैं। यानी ऑर्गेनाइजेशन में लोग कमा रहे हैं, जो ओनर्स हैं वही पैसा अपना डाल रहे हैं, तो उसको बोल दिया इंटरनल सोर्सेज। एक्सटर्नल सोर्सेज कौन सी होती हैं, जब आप आउटसाइड द ऑर्गेनाइजेशन से पैसा लेना शुरू कर देते हैं अपने बिजनेस को चलाने के लिए। जैसे पैसा आपने ले लिया बैंक से, पैसा आपने ले लिया किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, ये सब हो जाता है क्या, एक्सटर्नल सोर्सेज। जब आपको जाना पड़े कहां, अपनी ऑर्गेनाइजेशन से बाहर। हमने बता दिया इंटरनल का मतलब होता है with in the organisation, external का मतलब होता है ऑर्गेनाइजेशन के बाहर से। सिंपल। अब यहां पर हमने पीरियड बेसिस कर लिया, ओनरशिप बेसिस कर लिया, जनरेशन बेसिस कर लिया। अब सबसे इंपॉर्टेंट क्या था, सबसे इंपॉर्टेंट था <coughs> ओनरशिप बेसिस, ओनरशिप बेसिस को जरा विस्तार से पढ़ेंगे। विस्तार से क्यों पढ़ेंगे? क्योंकि उसी से क्वेश्चन बन रहा है, उसी से क्वेश्चन आता है आपका, ठीक है। चलिए जी, ओनर्स फंड, ओनर्स फंड कहां कहां से आ सकता है? तो ये कुछ ओनर्स फंड के एग्जाम्पल होते हैं, याद कराऊं आपको। Equity share, preference share, retained earning, GDR, ADR और आईडीआर, बस हो गए याद। फिर से बोलूं, equity share, preference shares, retained earning, GDR, ADR, IDR, बस ऐसे याद हो जाएंगे। अब ये कहोगे सर ये होते क्या हैं, ये तो बता दो, ये तो नहीं बता रहे। बताएंगे, किसी को खाली नहीं छोड़ेंगे, सबको बताएंगे, एक एक चीज बताएंगे। सबसे पहले तो याद रखिएगा ये सब क्या है, ये सब सोर्सेज हैं ओनर्स फंड की। ओनर्स फंड की ये सोर्सेज हैं कि कहां से ओनर्स फंड, ये सब ओनर हो जाएंगे अगर कंपनी के ये ओनर हैं, जो भी पैसा देगा। यानी एक छोटा सा कंसेप्ट याद रखिए, हम चैप्टर नंबर 2 में ही पढ़ के आए हैं, जो शेयर होल्डर होते हैं, जितने भी शेयर होल्डर होते हैं कंपनी में, वो सब कौन होते हैं? Share holder are the owners of the company. और शेयर होल्डर्स जो होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट शेयर होल्डर्स होते हैं। कोई प्रेफरेंस शेयर होल्ड करता है, कोई इक्विटी शेयर होल्ड करता है, कोई एडीआर, जीडीआर, आईडीआर से, अ, होल्डर बनता है, वो ओनर्स बन जाते हैं। वो जो भी पैसा लगाएंगे कंपनी में वो कहलाएगा ओनर्स फंड, ठीक है। तो सबसे पहले इक्विटी शेयर्स की बात करते हैं कि जी ये इक्विटी शेयर्स क्या होते हैं, इक्विटी शेयर्स कौन से होते हैं। देखिए भाई, share holders are the owners of the company and <coughs> shares are divided into many parts. तो शेयर्स जो हैं हमारे, जो शेयर्स हैं वो कई पार्ट में डिवाइड हैं। सबसे पहला इक्विटी शेयर। इक्विटी शेयर क्या होता है? शेयर को बेसिकली अगर आप समझना चाहते हैं तो शेयर को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। एक होता है इक्विटी, ये इधर समझाता हूं, एक होता है इक्विटी शेयर और दूसरा होता है आपका प्रेफरेंस शेयर। अब इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है? हैं दोनों शेयर्स और इनको होल्ड करने वाले मालिक होते हैं। अब ये जो क्या होता है, ये इक्विटी शेयर्स जो हैं, इक्विटी शेयर्स ऐसे शेयर्स होते हैं जो कि आपको एक ये समझ लीजिए ज्यादा स्पेशल वाले शेयर्स होते हैं, और प्रेफरेंस शेयर्स वो होते हैं जो आपको प्रेफरेंशियल राइट्स देते हैं, आपको कंपनी के अंदर प्रेफरेंशियल राइट्स देते हैं। प्रेफरेंशियल राइट मतलब प्रेफरेंस, आपको प्रेफरेंस मिलती है किसी भी, अगर आपने प्रेफरेंस शेयर होल्ड कर रखे हैं। इक्विटी शेयर्स के पास एक राइट होता है, इक्विटी शेयर होल्डर्स जो होते हैं, ऐसा समझ लीजिए असली मालिक यही होते हैं। असली मालिक कौन होते हैं? जो इक्विटी शेयर होल्ड करते हैं, क्योंकि इनके पास वोटिंग राइट्स होते हैं, ये लोग वोट दे सकते हैं।
ठीक, तो ये होते हैं इक्विटी शेयर्स वाले। ये मालिक होते हैं भाई, देखो मालिक का तो ऐसा है, मालिक को लॉस भी बहुत झेलना पड़ता है। प्रेफरेंस शेयर्स वाले इनके पास वोटिंग राइट्स नहीं होते, बट इसी वजह से इनको हर चीज में प्रेफरेंस दी जाती है। अगर कंपनी के डिविडेंड आया तो सबसे पहले, यानी कि कंपनी को प्रॉफिट हुआ तो सबसे पहले प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को दिया जाएगा। कंपनी डूब गई, खत्म हो रही है, बंद हो रही है, तो सबसे पहले प्रेफरेंस, अगर पैसा है तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स का पैसा चुकाया जाएगा। अगर कुछ बचता बचता है तो इक्विटी शेयर होल्डर्स के पास आता है, इक्विटी शेयर होल्डर्स को बाद में दिया जाता है, क्योंकि भैया वो तो ओनर्स हैं। सबसे ज्यादा एंजॉय क्योंकि इक्विटी शेयर्स वाले करते हैं जिनके पास इक्विटी शेयर्स होते हैं। प्रेफरेंस शेयर्स वाले थोड़ा पीछे रहते हैं, किसमें? वोटिंग राइट्स में, उनके पास वोटिंग राइट्स नहीं होते, बट प्रेफरेंस शेयर्स जिनके पास होते हैं उनको सबसे पहले डिविडेंड मिलता है। कंपनी अगर घाटे में जाएगी, कंपनी अगर बंद होगी, वाइंड अप होगी, तो सबसे पहले प्रेफरेंस शेयर्स को पैसा मिलेगा, प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को पैसा मिलेगा। तो इक्विटी शेयर्स, इक्विटी शेयर्स वो होते हैं जिनके पास इक्विटी शेयर्स होते हैं, इनके पास वोटिंग राइट्स होते हैं, वोट डालने के लिए, कामकाज में हिस्सा लेने के लिए ये वोट डाल सकते हैं, तो इनको मिलता है equity share. Equity shares are those shares which do not carry any special और preferential rights in respect of payment of annual dividend and repayment of capital. यानी कि अगर प्रॉफिट हुआ तो पहले किसको मिलेगा? पहले मिलेगा प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को, क्योंकि उनके पास, बेचारों के पास वोटिंग राइट नहीं है। तो कहा जाता है कि ये जो है थोड़े ओनर्स हैं लेकिन छोटे ओनर्स हैं, तो पहले इनको निपटाओ। होता है ना, घर के छोटों को पहले खाना दिया जाता है, अगर खाना कम है तो बड़े बाद में खा लेंगे, भूखे भी रह लेंगे, तो ऐसा ही हिसाब है। प्रेफरेंस शेयर्स की बात करते हैं। प्रेफरेंस शेयर्स वो शेयर्स होते हैं जिसके ऊपर प्रेफरेंशियल राइट्स मिलता है, जिनके होल्डर्स को प्रेफरेंशियल राइट्स मिलते हैं, यानी कि उनको हर चीज में प्रेफरेंस दी जाती है। देखो भाई, दो मेन चीजें होती हैं, प्रेफरेंस दो मेन चीजों में मिलेगी। एक तो जब कंपनी को प्रॉफिट होगा तो सबसे पहले प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को याद किया जाएगा, और जब कंपनी बंद होने वाली होगी, कंपनी खत्म हो रही होगी, तो भी सबसे पहले किसको याद किया जाएगा? सबसे पहले हमारे प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को याद किया जाएगा, और सबसे पहले अगर पैसा है तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को दे दिया जाएगा, लो भाई तुम ले लो, इक्विटी शेयर्स वाले बाद में ले लेंगे, ठीक है। तो ये हो गया इक्विटी शेयर्स और प्रेफरेंस शेयर। तीसरी चीज होती है रिटेन्ड अर्निंग्स। रिटेन्ड अर्निंग्स थोड़ा समझिए। रिटेन्ड अर्निंग्स सबसे पहले आपका कोई, अ, था, कोई भी आपका शेयर था, उसके ऊपर जो प्रॉफिट हुआ उसको हम क्या बोलते हैं? डिविडेंड बोलते हैं। ये तो हमने पढ़ लिया अभी।
जो भी आपके शेयर्स पे पैसा बचा, प्रॉफिट हुआ, मान लो आपने सौ रुपए पे दो रुपए आपका प्रॉफिट हुआ तो दो रुपए इज द डिविडेंड. अब क्या होता है, ये तो डिविडेंड होता है। अब टोटल मिला करके कंपनी को पचास लाख का प्रॉफिट हो गया, पचास लाख का डिविडेंड आ गया। अब कंपनी क्या करेगी, पचास लाख में से इसने चालीस लाख रुपए तो अपने शेयर होल्डर्स को बांट दिए, दस लाख रुपए अपने पास ही रख लिए, दस लाख रुपए अपने पास रख लिए। तो इसको हमने क्या बोला, रिटेन्ड अर्निंग्स। अर्निंग्स का मतलब ही क्या होता है, अर्निंग्स का मतलब होता है आपकी कमाई, आपके प्रॉफिट। अर्निंग्स का मतलब यही तो होता है। तो जितना पैसा अर्निंग्स का आपने अपनी पॉकेट में रख लिया, जेब में रख लिया, सेव कर लिया, तो बुरे वक्त में काम आएगा। तो इसको क्या बोला हमने, रिटेन्ड अर्निंग्स। रिटेन्ड अर्निंग्स क्या है, प्रॉफिट का वो हिस्सा जो डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया, आपने अपने पास रोक लिया। तो जो डिविडेंड होता है इसको बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट। जो वो पैसा जो आपने बांट दिया इसको बोल दिया हमने डिविडेंड। लेकिन जो रिटेन्ड अर्निंग्स होती हैं, रिटेन्ड अर्निंग्स को हम क्या बोलते हैं, रिटेन्ड अर्निंग्स को बोलते हैं अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट। प्रॉफिट का वो हिस्सा जो तुमने बांटा ही नहीं, प्रॉफिट का वो हिस्सा जो तुमने अपने बिजनेस के अंदर रख लिया कि भाई अगर बाद में कुछ अगर गड़बड़ हो गई तो इस वाले पैसे को निकाल करके काम कर लेंगे, या फिर हमारे एक्सपेंशन में काम आ जाएगा, हम अगले साल एक नई दूसरी ब्रांच खोलना चाह रहे हैं या कुछ और काम करना चाह रहे हैं तो उसमें काम आ जाएगा। तो एक चीज होती है डिविडेंड और एक चीज होती है रिटेन्ड अर्निंग। तो retained earning is the source of owners fund. अब भैया मेरे शेयर्स, मैंने सौ रुपए कमाए थे, अस्सी रुपए आपने मुझे दे दिए, बीस रुपए रोक लिए और बीस रुपए वापस बिजनेस में लगा दिए। तो this is the part of owners fund. Owners fund का ये हमारा पार्ट हो गया। ठीक है, तो तीन चीजें पढ़ ली। अब आ रहे हैं जीडीआर पे, ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसीट। देखो ग्लोबल, ग्लोब, ग्लोब धरती, वो होता है ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसीट। अब ये क्या है, it is a instrument issued abroad, issued abroad by company to raise funds. अब मान लो मेरी कंपनी है एक इंडिया में, अब यहाँ तो अपना काम धाम बढ़िया चल रहा है, यहाँ पे हम शेयर वेयर इशू कर लेते हैं, अपना पैसा आ जाता है। अब लेकिन मेरी दिमाग की बत्ती जलती है थोड़ी, मेरे जो मेंटोस जिंदगी बनाई मैंने अपनी, मैंने मेंटोस की गोली खाई और जो मेरे अंदर पावर आई, मैंने कहा यार क्यों ना बाहर से पैसा रेज किया जाए, अमेरिका, यूरोप, इन जगहों से पैसा रेज किया जाए। तो अब जब मेरी दिमाग की घंटी बजी, मैं बाहर निकला, मैंने कहा लाओ भाई तुम भी पैसा दो, तो हमें रोक दिया गया, नहीं भाई ऐसा नहीं होता। तो अब हमें क्या होता है, हमें एक चीज होती है ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसीट। अगर मैं चाहता हूं कि फॉरेनर्स भी मेरी कंपनी में पैसा लगाएं, वो भी मेरी कंपनी के मालिक बने आकर के, तो उसको बोलते हैं ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसीट। आपको क्या करना होगा, अपने फॉरेन स्टॉक एक्सचेंज पे अपने जो भी वो है आपका शेयर उसको लिस्ट कराना होगा फॉरेन एक्सचेंज। अब जैसे यहाँ पे होता है ना एनएसई बीएसई, ऐसे ही जो आपका फॉरेन स्टॉक एक्सचेंज है वहां पर इसको आपको लिस्ट कराना होगा। इससे क्या फायदा होगा, बाहर वाले भी आपको पैसा देने लगेंगे, बाहर वाले भी आपकी कंपनी के ओनर्स बनने शुरू हो जाएंगे। ठीक है जी। तो GDR is an instrument issued abroad by company to raise funds in some foreign currency and is listed and traded on a foreign stock exchange. सीधी सादी इसने बात बता दी कि जब भी आपको पैसा चाहिए, कहां से, फॉरेनर्स से पैसा चाहिए अपनी कंपनी के लिए, तो आपको जीडीआर के थ्रू पैसा मिल सकता है। अब ये जीडीआर जो होता है पूरी दुनिया में कहीं से भी पैसा ले सकते हैं। फिर एक स्पेसिफिक इसका छोटा भाई है एडीआर, अमेरि-, अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसीट। अब मेरी दिमाग में थोड़ी घंटे हल्के बजी, मैंने सोचा यार क्यों ना पूरी दुनिया को छोड़ के सिर्फ अमेरिका पे फोकस किया जाए, वहां पे बहुत ज्यादा पैसा है। तो जैसे जीडीआर में हमने पूरे ग्लोब, ग्लोबली हम पैसा ले सकते हैं, एडीआर जो है अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसीट, इसके अंदर मात्र और मात्र कहां से पैसा मिलेगा मुझे, अमेरिका से। तो यहां पर मुझे अपनी जो मेरी जो सिक्योरिटी है उसको कहां लिस्ट कराना होगा, मुझे उसको लिस्ट कराना होगा अमेरिकन स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर। अमेरिकन स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर मुझे अपनी सिक्योरिटी को लिस्ट कराना होगा। ठीक है जी, उसको बोलेंगे ADR. ADR is issued by non US companies, जो यूएस की नहीं है, मान लो इंडिया की कंपनी है, हमने तो ये मान लिया, to the Americans in order to obtain foreign capital. ADR is similar to GDR, बिल्कुल सिमिलर होता है, लेकिन अगर आपने अपने स्टॉक को लिस्ट कहां कराया है, एडीआर पर, है ना, अमेरिकन स्टॉक एक्सचेंज पे, तो केवल और केवल आप पैसा कहां से ले सकते हैं, सिर्फ अमेरिका वाले लोगों से। अब, अब थोड़े बच्चों के दिमाग में वो हो, सर ने आईडीआर भी पढ़ाया था, सर ने क्या क्या बताया था, एक तो बताया था भैया हमने इक्विटी शेयर, फिर हमने बताया प्रेफरेंस शेयर, फिर बताया रिटेन्ड अर्निंग्स, तीन, फिर हमने बताया जीडीआर, एडीआर। अब एक आईडीआर जो था, अब बच्चे समझ गए यहां तक आते आते कि आईडीआर का मतलब बहुत, जैसे हम अमेरिका से पैसा लेने जा रहे हैं, बहुत सारी लोग, बहुत सारी विदेश, विदेशी लोग इंडिया से भी तो पैसे लेना आएंगे। तो हमने कहा हमारे पास भी, जैसे तुम्हारे पास एडीआर है, हमारे पास आईडीआर है, इंडियन डिपॉजिटरी रिसीट। अब जो जो फॉरेन कंपनीज इंडिया से पैसा लेना चाहती हैं, आओ और हमारे इंडियन स्टॉक एक्सचेंज पे अपनी, अ, सिक्योरिटी को लिस्ट कराओ और पैसा हमारे यहां से भी मिल सकता है। IDR is a financial instrument denominated in Indian rupees in the form of depository receipt created by Indian depository to enable a foreign company to raise funds from Indian security market. इतनी लाइन काफी है आपके लिए।
<clears throat> कहाँ गया जी? हाँ, foreign company to raise funds from Indian securities market. अगर बाहर की कंपनी इंडिया से पैसा लेना चाहती है तो उनको कहाँ आना होगा? आईडीआर, इंडियन डिपॉजिटरी रिसीट। ये एक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है जो इंडियन करेंसी में होता है। अगर उनको पैसा चाहिए तो वो आकर के हमारे यहाँ से भी पैसा ले सकती हैं। तो एक बार रिवाइज करा देता हूं फिर से। अगर मुझे पैसा चाहिए ग्लोबली, हर कंट्री से चाहिए तो मैं जीडीआर, अगर मुझे सिर्फ अमेरिका से चाहिए एडीआर, अगर बाहर वालों को सिर्फ इंडिया से चाहिए तो आईडीआर। खत्म कहानी, इतने में कहानी खत्म। ठीक, अब आ जाते हैं बोरोड फंड पे। अब मैंने बोरोड फंड क्या बताया था? जो पैसा हम बाहर के लोगों से लेते हैं, जो पैसा, अब मेरी मेरी कैपेसिटी थी मैं अपनी दुकान में खाली पांच लाख रुपए लगा सकता था, लेकिन मेरी दुकान को भी तीन चार लाख रुपए की और जरूरत है, तो मैं बैंक के पास जाऊंगा, अपने दोस्तों के पास जाऊंगा, अपने पड़ोसियों के पास जाऊंगा। लेकिन अब थोड़ा बड़ा सोचते हैं, थोड़ा बड़ा सोचते हैं, थोड़ा बिग सिनेरियो, बिग फ्रेम में देखते हैं बात को। बिग फ्रेम में हम बात को जब देखते हैं भाई, बिग फ्रेम में बात ये देखते हैं, जॉइंट स्टॉक कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचते हैं, उसको तो बहुत ज्यादा पैसा चाहिए, तो वो अड़ोसी पड़ोसी के पास तो जाता नहीं है। शेयर्स वगैरह तो होते हैं वो तो ओनर बना देते हैं कंपनी के। अब दूसरी चीज आती है बोरोड फंड, जो कि आप किसी बाहर वाले से लेते हैं। तो इस बोरोड फंड में सबसे पहला होता है debenture and bonds, loan from financial institution, loan from bank, public deposit, trade credit, और ये होता है इंटर कॉर्पोरेट डिपॉजिट। छह के छह बड़े आसान है। जैसे शेयर्स होते हैं, जैसे शेयर्स होते हैं, share is the certificate of ownership, share is the certificate of ownership. जिसने अगर कंपनी का एक शेयर भी होल्ड कर रखा है तो वो कंपनी का मालिक है एक शेयर का। लेकिन इसका अपोजिट होता है डिबेंचर या बॉन्ड। डिबेंचर या बॉन्ड क्या होते हैं? डिबेंचर या बॉन्ड एक वो डॉक्यूमेंट, एक वो सर्टिफिकेट होता है जिसने डिबेंचर कंपनी का खरीदा है वो उसको मिल जाता है और कंपनी उसकी कर्जदार हो जाती है। कंपनी हाथ जोड़ के खड़ी हो जाती है कि भैया आप अभी हमें कर्जा दे दो, दो साल बाद, तीन साल बाद हम आपका कर्जा इंटरेस्ट के साथ वापस करेंगे। इंटरेस्ट मतलब हम आपको हर साल इंटरेस्ट देंगे ही देंगे। अब कभी-कभी क्या होता है शेयर के केस में कंपनी को प्रॉफिट ना हो, कोई दिक्कत नहीं है, लोगों को पैसा नहीं मिलता। लेकिन डिबेंचर का मतलब है लोन, पैसा हो ना हो कंपनी के पास, अगर कंपनी ने डिबेंचर इशू कर दिया तो डिबेंचर होल्डर्स को इंटरेस्ट देना जरूरी है, क्योंकि ये सब बाहर वाले लोग हैं, ये अपने लोग थोड़े ही हैं, ये माँ बाप बहन भाई थोड़े ही हैं जो आपको पैसा देंगे और पैसा वापस भी नहीं लेंगे। ये तो बाहर वाले लोग हैं, हर चीज पे इंटरेस्ट लेंगे। तो डिबेंचर या बॉन्ड क्या होता है? ये एक वो डॉक्यूमेंट या सर्टिफिकेट होता है जो कि क्या करता है, जो कि बताता है कि कंपनी इस भाई साहब की कर्जदार हो चुकी है। अगर यहाँ पे शेयर दे दे तो कंपनी चौड़ में घूमती, क्योंकि वो कंपनी ने तो अपने मालिक बना दिए, दो के बजाय चार मालिक, छह मालिक, दस मालिक, लेकिन यहाँ पर कंपनी इनकी कर्जदार हो रही है डिबेंचर अगर लिए हैं तो।
Acknowledging its debt to the holder at a given terms and condition. Terms and conditions यही होती हैं, जिसको भी डिबेंचर दिए जाते हैं उसको एक स्पेसिफाइड पीरियड बताया जाता है कि इतने साल में हम आपसे पैसा आप, आप, आपको आपका पैसा वापस दे देंगे, बट ऐसा नहीं इस बीच हम आपको कुछ नहीं देंगे, हम आपको इसके ऊपर इंटरेस्ट प्रोवाइड करेंगे। ठीक है जी, ये होता है हमारा डिबेंचर बॉन्ड। दूसरी बात, loans from financial institution. Loans from financial institution क्या होते हैं? बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूट्स होते हैं जो कि स्पेशली इसलिए क्रिएट किए जाते हैं कि वो लोन्स प्रोवाइड करें to the different entities. Different different लोगों को वो लोन प्रोवाइड करते हैं। ये बैंक नहीं होते, बैंक जैसे होते हैं। इनका काम आपका एक्सेप्टेंस ऑफ डिपॉजिट नहीं होता। मैक्सिमम टाइम ये सिर्फ और सिर्फ लोन देते हैं। फाइनेंस कंपनीज जो होती हैं, याद होगा आपने नाम भी सुना होगा, जो फाइनेंस कंपनीज होती हैं ये लोगों की चीजों को फाइनेंस करती हैं, उधार देती हैं, उनको कोई भी बिजनेस करने में मदद करती हैं। मदद करने का ये मत समझना आप जाओगे और आपकी मदद हो जाएगी। जैसे ही आप जाओगे, जिस दिन से पैसा देंगी उस दिन से मीटर घुमाना शुरू कर देंगी इंटरेस्ट का बहुत तगड़ा करके। तो इसको बोलते हैं लोन फ्रॉम फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। इसी का बड़ा भाई commercial bank, loan from commercial bank. Commercial bank का मतलब वही नॉर्मल बैंक्स जो होती हैं आपकी, पीएनबी, एसबीआई, ये सब जो भी हैं ये क्या है, ये कमर्शियल बैंक है। कमर्शियल बैंक का मतलब वो बैंक <clears throat> जो हमसे हमारे डिपॉजिट को एक्सेप्ट करती है और हमें लोन प्रोवाइड करती है। तो ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का बड़ा भाई है, ये हमसे, ये और चार गुना आगे है उनसे। ये हमारे एक्सेप्ट भी करता है डिपॉजिट, हमें पैसा भी देता है लोन के थ्रू, हमें बहुत सारी सर्विसेज प्रोवाइड करता है। ये सब हम अपने बिजनेस सर्विसेज वाले चैप्टर में पढ़ चुके हैं, जिसको आपने बहुत प्यार दिया है और बहुत चलाया है उस वाली वीडियो को। ठीक है जी, चलिए, तो ये लोन फ्रॉम फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो गया। अब एक छोटी सी नई चीज, पब्लिक डिपॉजिट। जब आप डायरेक्टली लोगों से पैसा लेने लगते हैं उसको बोला गया public deposits. Public deposits are the deposits raised by organisation directly from the public. अब आप सीधे गए, उन्होंने, आपने बोल दिया जो हमें पैसा देगा हम उसको पांच परसेंट इंटरेस्ट देंगे, तो लोग आपको पैसा देने लगे। बहुत सारे लोग आराम से दे देते हैं, भाई कंपनी अच्छी है तो वापस कर देगी, भागेगी नहीं, तो इसको बोलते हैं पब्लिक डिपॉजिट्स। नेक्स्ट है ट्रेड क्रेडिट। ट्रेड क्रेडिट से तो नाम से ही समझ गए होंगे, जब एक ट्रेडर दूसरे ट्रेडर को देता है उसको बोलते हैं ट्रेड क्रेडिट। आप व्यापार कर रहे हैं, आपने सामान उठा लिया दस लाख रुपए का और आपको सामने वाले ने दस लाख रुपए का सामान उधार दे दिया बीस दिन के लिए, तीस दिन के लिए, एक महीने के लिए, क्योंकि आप दोनों में जो है चलता है उधार। Trade credit is the credit extended by one trader to another for the purchase of goods and services. जो आप उधार माल लेते हैं तो ये है आपका ट्रेड क्रेडिट।
Next is inter corporate deposit. Inter का मतलब क्या होता है? इंटर का मतलब होता है जब दो लोगों के बीच में कोई ट्रांजैक्शन होती है तो उसको बोलते हैं इंटर ट्रेड क्रेडिट। मैंने लोगों में बोल दिया, यहां पर इंटर कॉर्पोरेट डिपॉजिट का, इंटर कॉर्पोरेट जो होता है जब दो कंपनीज के बीच में, कंपनी ए और कंपनी बी दोनों एक दूसरे से उधार ले रही हैं या एक किसी को उधार दे रही है, तो इसको बोलते हैं इंटर कॉर्पोरेट, जब दो कंपनीज के बीच में उधार चल रहा है। Inter corporate deposit is an unsecured borrowings by companies from one from other corporate entities registered under the Companies Act. अब यहां पर एक बात ध्यान रखने वाली है, कंपनी कंपनी के बीच में ट्रांजैक्शन हुई, कंपनी ने दूसरी कंपनी को उधार लिया या दिया, यहां पर याद रखिएगा केवल कंपनी वो कंपनी जो कि रजिस्टर्ड है अंडर द कंपनीज एक्ट, नए वाले में 2013 में या एनी प्रीवियस एक्ट के अंदर रजिस्टर्ड है, उसको बोला गया कॉर्पोरेट। तो ये होता है इंटर कॉर्पोरेट डिपॉजिट। ठीक है जी, इसी के साथ ओनर्स फंड और बोरोड फंड भी खत्म हुआ, आपके बुक में जितना भी है वो हो गया। अब इसकी जो लिमिटेशंस हैं, पॉजिटिव पॉइंट नेगेटिव पॉइंट, इसके अंदर आप वो निकाल सकते हैं। फिलहाल इतना हो गया है कि 90% आपके नंबर इस वाले चैप्टर को इतना देख करके आराम से आ सकते हैं, केस स्टडी आराम से सॉल्व हो सकती है। देखिए भाई, थोड़ा जब कंसेप्ट बिल्ड हो जाएगा, अब अगर आप किताब उठाएंगे, अभी किताब उठाने का मन नहीं कर रहा था, चैप्टर नंबर 7 को देखने का मन नहीं कर रहा था, लेकिन अब वन शॉट के बाद मजा आएगा पढ़ने में, क्योंकि जितनी भी मेन चीज थी वो तो हमारे टिप्स पे आ गई, जितनी भी मेन चीजें थी वो हमारे टिप्स पे आ गई। ओनर्स फंड क्या होता है अभी तक नहीं पता था, अब पता चल गया। बोरोड फंड क्या होता है अब पता चल गया। ठीक है, ओनर्स फंड वापस हमने दोबारा से वही स्लाइड लगाई। जब हम ओन, जब ओनर अपना पैसा अपने बिजनेस में लगाता है उसे ओनर फंड कहते हैं, जब बाहर वालों से पैसा लेकर के बिजनेस में लगाया जाता है तो उसे बोरोड फंड कहते हैं। ये हमने एक फ्लो चार्ट लगा दिया आपके लिए नॉर्मल सा। मैं थोड़ा हट जाता हूं, इसका एक आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ठीक है, चलिए स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। और ये हमारी ऐप पर भी आपको सब कुछ मिल जाएगा, वीडियो रिकॉर्डिंग भी मिल जाएगी, उसकी पीडीएफ भी मिल जाएगी, एवरीथिंग will be there, सब कुछ है वहां पर। ठीक है, तो आप लोग बहुत बढ़िया करके सपोर्ट दे रहे हैं, बहुत, और वन शॉट की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। बार बार हमारे पास मैसेजेस आते हैं, thank you के मैसेजेस भी बहुत ज़्यादा आते हैं, पर्सनली भी आते हैं, टीम के पास भी आते हैं। तो आपके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोग इतना सपोर्ट कर रहे हैं। प्लीज़ प्लीज़ जिन जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, वीडियो को थोड़ा बहुत लाइक भी कर दीजिए। जो कमेंट पूछना है, जो कोई बात पूछनी है, जो कहनी है, आप कमेंट लिख सकते हैं। आपके कमेंट से हम बड़ा मोटिवेट हो जाते हैं। तो बहुत अच्छे से पढ़ाई कीजिए, जिस रफ्तार से आप पढ़ाई कर रहे हैं रफ्तार को और बढ़ा दीजिए, क्योंकि अब बहुत जल्द आपका 11th क्लास ख़त्म भी होने वाला है। ठीक है जी, तो बहुत ज़्यादा आप सपोर्ट करते रहिए जैसे आप कर रहे हैं, इसको शेयर कीजिए, बिकॉज शेयरिंग इज केयरिंग। देखिए भाई, kelvin एक भरोसा है, ये आपकी वजह से ही भरोसा बना है। तो शेयरिंग इज केयरिंग, शेयर करते रहिए, शेयर मत रोकिए। दो चार अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, उनको बताइए कि कैसे कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा आप पढ़ाई कर सकते हैं, कम समय में मैक्सिमम आउटपुट लेकर के आप दे सकते हैं। तो इसी के साथ मिलते हैं अपने नेक्स्ट वन शॉट में। तब तक के लिए जुड़े रहिए, बने रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए kelvin के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, गुड बाय।